मध्याप्रदेश के शिवपूर में दो दलित बच्चों की हत्या से आप्रोशित दलित समाज सड़कों पर उतर आया है और मध्याप्रदेश की कॉंग्रेस सरकार के खिलाफ प्रदेशन कर रहा है विदित हो कुस दिन पूर वो मध्य प्रदेश के जनपत शिवपुरी में खुले में सौच करने का आरोप लगाते हुए इलाके के लोगों ने दो दलित बच्चों को बे रहमी से पिटाई की थी जिसके इलाज के दोरान मौत से प्रदेश के देश में राजनीती में भूचाल आया है इस घटना के विरोध में दलित समाज के लोग कमलनाथ सरकार के खिलाफ सडक पर उतर आये हैं सी कड़ी में आज भूरादाबाद में भी दलित समाज के लोगों ने कलेक्टरेट पहुचकर अपना विरोध दर्ज कराया और कमलनाथ के खिलाफ नारेबाजी की इसके बाद एक ज्यापन भी सौपा आज वालमी की समाज के सयूक्त संगठन अखिल भारतिय शिरी वालमी की लव्युवक संग के तत्वाधान में अखिल भारतिय वालमी की महासभा भगवान वालमी की पिरकट उत्सव कमेटी उत्तर परदेश राजी सफाई पंचातराज सफाई करमचारी संग वा अन्य संगठनों के सयूक्त रूप में अम्बेटकर पार्क में वालमिकी समाज के लोग एकतिर्थ हुए और अम्बेटकर पार्क से यहां तक मद्य परदेश सरकार के मुर्दाबाद लगाते हुए और उनकी सरकार को भंग करने की मांग को लेकर और उन पीडित परिवारों को एक करोड का मुआवजा और जो वहां का प्रसासन, पुलिस प्रसासन और मद्य परदेश सरकार जो वहां पर शरियंतर करता है उनको बचाने का प्रियास कर रही है हम आज एक सूत्रिय मांग पत्र हम देने जा रहे हैं जिलादीकारी महोदे जी को, राष्टपती जी को संबोधी थे हमने इसमें मांग की है, कि सबसे पहले उन अधीकारी जो दोशी अधीकारी है भारत के प्रधान मंत्री का सबसे बड़ा कोई परजेक्ट अगर भारत के अंदर चल रहा है तो वो स्वच भारत अभिहान और बड़ी विडमना की बड़ी निंदा जीवात ये है कि उस दलित वालमी की परिवार को दो साल से सोचाले की मांग करने के बावजूद भी उसको सोचाले नहीं बना के दिया गया सरकारी योजनाओं का कोई लाब नहीं दिया गया और यही एक कारण है जो दो बच्चे एक बारा साल की लड़की और दस साल का एक लड़का सुबह सुच करने गए थे वहाँ पर दबंग लोगों ने उनकी लाठी दंडे मार मार कर हत्या कर दी गई तो हम मांग करते हैं कि इसमें जो परसासनिक डी पी आरो सबसे पहले इसमें गोसी है सिप्पुरी के सो चाले ना बनाना डी पी आरो की जुम्मेदारी उनके खिलाप में मा के सेकर्टरी मा के बिलोग प्रमुग एडियो पंचाथ और प्रधान के खिलाब भी 120 बी के तहत मुकदमा दर्ज करके उनको गिरफ्तार किया जाना चाहिए क्योंकि दो साल से मांग करने के बावजूद भी उसको कोई लाब नहीं दिया गया और अगर हमारी बात को नहीं माना क्यूंकि हमने वो पडिवार की इस्तिती देखी है आज भी पन्नियों में रे रहा है अवास कुछ नहीं है उसके बाद हमने मांग की है सबसे पहले कि मद्देपरदेश सरकार को कलपना सरकार को तकाल प्रभाव से भंग किया जाए और व